आज मैं आपको जानकारी शेयर करूँगा कि यदि आपका फ्लैट वेस्ट फेसिंग है, अर्थात पश्चिम मुखी फ्लैट या प्लॉट है, आप भवन का निर्माण कर रहे हैं या भवन का निर्माण करवाएँगे, ऐसी स्थिति में वेस्ट फेसिंग जो प्लॉट होता है उसमें मुख्य द्वार मेन गेट किस जगह रखें कि ताकि घर में हमेशा हमेशा के लिए सुख, समृद्धि और सकारात्मकता का ही प्रवेश हो। आपको मैं यह जानकारी शेयर करूँ उसके पहले मैं चाहूँगा कि आपने यदि चैनल शेयर नहीं किया है किसी को तो चैनल शेयर करें, आप इसे सब्सक्राइब करें और अगर आपके कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। पश्चिम मुखी जो प्लॉट होता है तो उसकी लेंथ आप उत्तर से दक्षिण की तरफ नाप ले और उसके तीन बराबर बराबर टुकड़े कर ले। पहला भाग उत्तर से शुरू करे, दूसरा भाग उसके बाद वाला और तीसरा भाग जो दक्षिण के कोने को छू रहा है वह। मान लो कि 30 फुट लेंथ है, तीन बराबर बराबर के जो टुकड़े बनते हैं वो 10 फुट, 10 फुट और 10 फुट के बनेंगे। उत्तर से दक्षिण की तरफ जब आप इस लेंथ पर चलेंगे तो पहला 10 फुट आपका पश्चिम उत्तर अर्थात पश्चिम वायव्य कोण का होगा, दूसरा 10 फुट ठीक पश्चिम दिशा का भाग होगा और तीसरा व अंतिम जो दक्षिण के कोने को टच कर रहा है वह पश्चिम नैऋत्य कोण होगा। सवाल है कि अब आप अपना मेन गेट कहाँ रखना पसंद करेंगे, क्यों कि ये तीनों जो भाग है एक जैसे फल नहीं देते हैं। घर हम अपनी खुशी के लिए, अपने सुखों के लिए बनवाते हैं और उसमें रहते हैं।
हम दक्षिण कोने से चलते हैं, दक्षिण से उत्तर की तरफ चलते हुए जो पहला दस फुट आता है जिसे पश्चिम नैऋत्य कोण कहते हैं, वहाँ यदि आप मेन गेट रखते हैं तो वह सबसे वर्स्ट अर्थात नेस्ट अर्थात सबसे बुरा होगा। इससे तो आप अच्छा रहेगा कि भवन ही ना बनवाएं। तो यहाँ आपको इस कोण पर किसी भी स्थिति में मेन गेट मुख्य द्वार नहीं रखना चाहिए। दूसरा भाग जो ठीक पश्चिम दिशा की तरफ खुलता है और पश्चिम भाग कहलाता है, वह उत्तमता की दृष्टि से दूसरे नंबर पर आता है। यदि आप के लिए कोई सामने वेध नहीं है, कोई हर्डल्स नहीं है और आपको सूट करता है कि पश्चिम में आप मुख्य द्वार रखें, तो यहाँ आप मुख्य द्वार सेकंड ऑर्डर वाला रख सकते हैं। अब उसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो ये पश्चिम वायव्य कोण आता है जो उत्तर के कोने को टच कर रहा होता है। यह भाग सर्वश्रेष्ठ भाग होता है जहां आप अपने भवन का, अपने घर का मुख्य द्वार मेन गेट रख सकते हैं। तो इसी तरह से फर्स्ट नंबर वाले भाग को ही आपको मुख्य द्वार के रूप में काम में लेना चाहिए। जय श्री कृष्ण।